और P.O.K. में आतंकियों के लांचिंग पैड एक पर फिर एक्टिव हो गए हैं P.O.K. के लीपा वैली में आतंकियों के कई लांचिंग पैड एक्टिव हो चुके हैं ऐसी खबरें मिल रही हैं भारत में घुसपैड की फिराक में 200 से 2500 आतंकी मौझूद हैं इन लॉंचिंग पैट्स में देखी अंकित भटकी एक और एक्स्क्रूसिव रिपोर्ट अब हम आपको पाकिस्तान का वो इलाका दिखाने की कोशिश करेंगे जहां पर यह माना जाता है कि आतंकियों के कई लॉंचिंग पैट्स अभी भी मुझूद है यानि कि पाकिस्तान का सियाल कोट इलाका शकरगंड और सियाल कोट इलाके में यह माना जाता है कि पाकिस्तान क अभी भी कई आतंकी लॉंचिंग पैट्स मुझूद है और हमने हाली में ही देखा कि किस तरीके से टनल के जरिये जजर कोटली में आतंकी गुसे थे जिनको हमारे सुरक्षाबलों ने डेर भी किया क्योंकि अब बरबारी होने वाली है पाड़ी छेतरों में और फोकस रहता है आतंकीों का अंतराश्ची सीमा से गुस्पैट करने का ऐसे में हमारे जवान किस तरीके से अलर्ट है क्योंकि आने वाले दिनों में अब त्योहार उनका सीजन भी शुरू होता है इस समय में मौझूद हूँ भरत पाक अंतराश्ची सीमा अकनूर सेक्टर में और आप यहां पर जवान को देख सकते है कि किस तरीके से यहां जवान जो है अपनी निगाहें काउंटर पार्ट पर रखे हुए है और अत्या आदू निखतियार से यह जवान यहां पर लैस ह सामने वाला अगर आप इलाका देखे यह पाकिस्तान का सियाल कोट इलाका है और शायद ही आपने कभी ऐसी तस्वीर देखी होगी सामने जो आप कंक्रीट सी दिवार देख रहे हैं यह पाकिस्तानी पोस्ट है और यहां पर पाकिस्तानी रेंजर बैटे हुए हैं हम अभी observation में है यानि की यहां कुछ पाकिस्तानी रेंजर भी हो सकते हैं लेकिन जवान को आप देख सकते हैं कि किस तरीके से alert है यह पाकिस्तान का अलर्ट हैं लगातार सुरक्षबलों के इंपूट्स मिल रही है कि त्योहारों से पहले और बरबारी गिरने से पहले आतंकी है प्रयास कर रहे हैं कि अंतराश्टी सीमा या फिर लाइन अफ कंट्रोल से इंफिल्ट्रेट किया जा सके लेकिन इन जवानों की वज़ा से ही हम और आप अपनी गरों में सुरक्षित चैन की नींद सो पाते हैं झाल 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 झाल